हेलो फ्रेंड्स, आप सबका आपके अपने चैनल govind lectures में हार्दिक स्वागत है। तो आज की इस क्लास में हम board of secondary education Rajasthan Ajmer के द्वारा कक्षा 10 के इंग्लिश विषय के ऑफिशियल मॉडल पेपर 2023 की चर्चा करेंगे। हमने आपके इंग्लिश विषय के ब्लूप्रिंट की चर्चा बहुत अच्छे से कर ली थी, जिसमें हमने समझा था कि आपके इंग्लिश विषय का पेपर कैसा आएगा, किस तरह के प्रश्न पूछे जाएंगे, कौन से सेक्शन में किस किस तरह के प्रश्न देखने को मिलेंगे, ग्रामर कितने अंकों की होगी, बुक्स आपके कितने अंकों की होगी, ये सारी जानकारी हमने ब्लूप्रिंट के माध्यम से प्राप्त कर ली थी। तो अगर आपने वो क्लास नहीं देखी है तो उसकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, या फिर चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आप सभी विषयों की ब्लूप्रिंट को आसानी से देख सकते हैं, जहां से आपको सभी विषयों के बोर्ड परीक्षा में आने वाले पेपर के पैटर्न का अच्छे से अच्छे से क्या हो जाएगा, ज्ञान हो जाएगा कि आपकी बोर्ड परीक्षा का जो पेपर है उसका पैटर्न कैसा होगा, उसमें किस तरह के प्रश्न पूछे जाएंगे, कौन सा चैप्टर कितने अंकों का होगा, ये सारी जानकारी आपको वहां से मिल जाएगी। तो आप एक बार ब्लूप्रिंट वाली क्लास जरूर देखें। इस क्लास में हम बात कर रहे हैं मॉडल पेपर 2023 की कक्षा 10 इंग्लिश विषय के। वही पेपर आपका 3 घंटा 15 मिनट का होगा और कितने अंकों का पेपर होगा, 80 अंकों का आपका पेपर होगा। सबसे पहले ये कुछ ध्यान देने योग्य बातें लिखी गई है, ये आपको जनरल इंस्ट्रक्शंस पढ़ने हैं, ठीक है। शुरू करते हैं सबसे पहले सेक्शन ए से। तो सेक्शन ए के अंदर जो सबसे पहला प्रश्न है वो रीडिंग से संबंधित है, यानी कि आपका एक पैसेज दिया गया है जो कि कैसा पैसेज होगा, अनसीन, यानी आपकी किताब से बाहर का पैसेज है और इस पर आधारित प्रश्नों के आपको क्या देने हैं, जवाब देने हैं, ठीक है। यहाँ पर हम पेपर को सॉल्व नहीं करेंगे, पेपर को सॉल्व मैं आपको अगली क्लास में जरूर करवाऊंगा। अभी केवल हम पेपर को देख रहे हैं कि पेपर किस तरह का पूछा जाएगा। तो सबसे पहला प्रश्न है आपका, यहां से लेकर यहां तक एक अनसीन पैसेज दिया हुआ है जो आपसे किताब, आपकी किताब के बाहर का है और उस पर आधारित कुछ प्रश्न दिए गए हैं। इन प्रश्नों के जवाब आपको इस पैसेज को पढ़कर देने हैं, ठीक है। तो पहले पैसेज पर कितने प्रश्न दिए गए हैं, टोटल 6 प्रश्न दिए गए हैं। पहले प्रश्न के अंदर टोटल 6 प्रश्न दिए गए हैं, सभी प्रश्न एक एक अंकों के हैं, यानी पहला पैसेज एक अंक, कितने अंकों का है, 6 अंकों का। फिर दूसरा, read the following passage and answer the questions that follow. यहां पर भी आपके सामने एक बहुत बड़ा पैसेज दिया गया है, ठीक है। इस पैसेज को अच्छे से पढ़ना है एक दो बार और फिर इस पर आधारित प्रश्नों के क्या देने हैं, आपको जवाब देने हैं। जिस पर टोटल कितने प्रश्न दिए गए हैं, टोटल नौ प्रश्न दिए गए हैं। कितने प्रश्न? इस पैसेज पर टोटल नौ प्रश्न दिए गए हैं और सभी प्रश्न कितने अंकों के हैं? एक एक अंक के सभी प्रश्न हैं। ठीक है, टोटल नौ अंकों का ये पैसेज है। पहला पैसेज छह अंकों का था और दूसरा पैसेज आपका नौ अंकों का है। ठीक है, ये आप चाहे तो फोटो खींच सकते हैं और उसके बाद आप खुद एक बार सॉल्व जरूर करें, और अगर नहीं होता है तो मैं इसको आपको सॉल्व जरूर करवाऊंगा, कोई टेंशन ना लें। आगे बढ़ते हैं सेक्शन बी की ओर, यानी सेक्शन ए के अंदर, सेक्शन ए के अंदर आपके दो पैसेज दिए गए हैं। कितने पैसेज? दो। एक पैसेज आपका छह अंकों का है और दूसरा पैसेज आपका नौ अंकों का है। टोटल पंद्रह अंकों के पैसेज हैं सेक्शन ए के अंदर। अब बढ़ते हैं सेक्शन बी, जो कि राइटिंग सेक्शन है। इसमें प्रश्न संख्या तीन दिया गया है। Imagine that you are the captain of your school volleyball team, यानी आप अपने स्कूल के वॉलीबॉल टीम के क्या है, कप्तान हैं। You want to take part into the district level tournament to be held in Maharana Pratap secondary school Beawar. ठीक है, यानी आप महाराणा प्रताप सेकेंडरी स्कूल ब्यावर के अंदर जो जिला स्तरीय टूर्नामेंट हो रहे हैं उसके अंदर भाग लेना चाहते हैं। Write an application to the principal of your school requesting him to allow you to take part in this tournament. अपने प्रधानाचार्य को अनुमति हेतु कि आप उस टूर्नामेंट में भाग लेना चाहते हैं, इसके लिए अनुमति प्राप्त करने हेतु अपने प्रिंसिपल को क्या लिखना है, एक एप्लीकेशन लिखनी है। अथवा में दिया हुआ है you are Mona और Manish, write an email, क्या लिखना है, email to the editor of the newspaper complaining about insanitary condition in your locality. यानी आपको किसी न्यूज़पेपर के एक संपादक को क्या लिखना है, ईमेल लिखना है। आपकी जो बस्ती है उसके अंदर जो अव्यवस्था फैली हुई है उस अव्यवस्थाओं के बारे में क्या करना है, एक समाचार पत्र के एडिटर को ईमेल लिखना है। ठीक, अगला चौथा प्रश्न है, write a story with the help of given outlines in about eighty words, give the title and moral to it. यानी ये जो आउटलाइंस दी गई हैं, इन आउटलाइंस की मदद से आपको क्या लिखनी है, स्टोरी लिखनी है और फिर इसका एक टाइटल यानी शीर्षक देना है और उसका मोरल मतलब उसके क्या शिक्षा मिलती है वो भी लिखनी है। टोटल तीन चीजें लिखनी है। सबसे पहले आपको इस आउटलाइन का टाइटल लिखना है, फिर इस आउटलाइन की मदद से क्या लिखनी है, स्टोरी लिखनी है और फिर क्या लिखना है लास्ट में मोरल, कि इससे क्या आपको शिक्षा मिलती है। ठीक है, और इन दोनों में से आपको कोई एक करना है, दोनों अथवा में है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव दिया गया है, write a paragraph of about sixty word using the visual aid provided. जो आपके सामने ये विजुअल चित्र दिया गया है, इस चित्र को देखकर आपको इस टॉपिक पर कम से कम साठ शब्दों में क्या लिखना है, एक शॉर्ट पैराग्राफ लिखना है। जैसे यहाँ पर दिया हुआ है कोरोना वायरस वैक्सीनेशन, तो आपको कोरोना वायरस क्या होता है, कहाँ से आया, कैसे फैला, इस पर थोड़ा लिखना है। फिर इसकी वैक्सीनेशन प्रक्रिया के बारे में लगभग पचास से साठ शब्दों के अंदर लिखना है। अथवा में दिया हुआ है write a paragraph on my favourite teacher, अपने फेवरेट टीचर पर साठ शब्दों के अंदर एक पैराग्राफ लिखना है। दोनों में से कोई एक आप कर सकते हो। ये था आपका बी सेक्शन, जिसमें आपको एप्लीकेशन और ईमेल में से एक लिखना है, फिर दो स्टोरी के ऑप्शन है उनमें से कोई एक लिखनी है, और दो पैराग्राफ के ऑप्शन है उनमें से किसी एक पर पैराग्राफ लिखना है। आगे बढ़ते हैं सेक्शन सी, ये आपका ग्रामर से रिलेटेड है, ठीक है। Question number six, choose the correct form of the verbs. ये आपके टेंस से रिलेटेड प्रश्न है, जहां पर आपको correct form of the verbs भरनी है। पहला प्रश्न है, आई खाली जगह गो टू जयपुर यस्टरडे, ठीक है, यहाँ पर देखो यस्टरडे दिया हुआ है, पास्ट सिंपल, ठीक है, तो पास्ट सिंपल में क्या आएगा आप सब जानते हैं। फिर ये यूजुअली यहाँ पर दिया हुआ है usually breakfast at eight A M. तीसरा, वी खाली जगह study in this school for three years, यहाँ पर समय दिया हुआ है फॉर थ्री इयर्स। चौथा, the train खाली जगह लीव बिफोर I reached, यहाँ पर सेकंड फॉर्म दी हुई है, तो यहाँ पर क्या आएगा, हेड के साथ थर्ड फॉर्म। तो ये आपको क्या करना है, भरना है, टेंस के आधार पर चार दिए हुए हैं, इसमें correct form of the verbs भरनी है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन दिया हुआ है, change the following sentences into indirect speech. आपको दो सेंटेंस दिए गए हैं, ठीक है, ये डायरेक्ट में दिए हुए हैं, आपको इनडायरेक्ट स्पीच में बदलना है। आठवां, rewrite the following sentences using connectives given in the bracket. आपको ब्रैकेट के अंदर जो ये कनेक्टिव्स दिए हैं, संसंयोजक शब्द जिसको कहते हैं, इनको इन वाक्य में जोड़कर दोबारा लिखना है। इन वाक्यों के अंदर इन कनेक्टिव्स को जोड़ के इन वाक्यों को दोबारा लिखना है। नौवां प्रश्न है, join the following sentences using the relative pronoun given in the bracket. Bracket के अंदर जो रिलेटिव प्रोनाउन दिया हुआ है, संबंधवाचक सर्वनाम, उसका उपयोग करते हुए इन दोनों वाक्यों को आपस में जोड़ना है, ठीक है। इसी तरह ये वाला वाक्य, इसमें हु रिलेटिव प्रोनाउन का उपयोग करते हुए इन दोनों वाक्यों को जोड़ना है, एक वाक्य बनाना है, ठीक है। ये था आपका प्रश्न संख्या नौ। प्रश्न संख्या दस, change the following sentences into passive voice. आपको एक्टिव वॉइस में दो सेंटेंस दिए गए हैं, इनको पैसिव वॉइस के अंदर बदलना है, ठीक। ग्यारहवा, frame question of following sentence. ये आपका आंसर दिया गया है और इस पर ये हाउ से रिलेटेड क्या बनाना है, क्वेश्चन का निर्माण करना है। How crossed the I crossed the river by boat. तो हाउ प्रश्न कैसे बनेगा कि मैंने नाव की सहायता से नदी को पार किया, तो प्रश्न क्या बनेगा कि उसने नदी को कैसे पार किया, ठीक है, how he crossed the river, simple सी बात है। दूसरे में add question tag to the statement given below. ये जो स्टेटमेंट दी गई है इसमें आपको प्रश्नवाचक चिन्ह का उपयोग करते हुए प्रश्न बनाना है। Mohan will go to school, तो हम कह सकते हैं Mohan where Mohan will go, ये कह सकते हैं कि मोहन कहाँ गया है। तो आपको प्रश्नवाचक चिन्ह का उपयोग करते हुए प्रश्न का निर्माण करना है, ठीक है। ये था आपका क्वेश्चन नंबर इलेवन। आगे बढ़ते हैं section number D, इस ये आपकी जो टेक्स्ट बुक है फुटप्रिंट्स विदाउट फीट और बिहेव, उस पर आधारित है। इसमें सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 12 दिया गया है, read the passage given below and answer the answer that follow. इस पैसेज को अच्छे से पढ़ना है, ये आपकी बुक का पैसेज है, यहाँ से लेकर यहाँ तक, और फिर इस पर आधारित प्रश्नों के आपको क्या देने हैं, जवाब देने हैं। टोटल कितने प्रश्न हैं? टोटल 6 प्रश्न हैं। कितने प्रश्न हैं? टोटल 6 प्रश्न हैं। प्रत्येक प्रश्न एक एक अंक का है और आपको सभी प्रश्नों के जवाब इस पैसेज को पढ़कर देने हैं। आगे क्वेश्चन नंबर 13, ये भी एक पैसेज दिया गया है और आपको इस पर आधारित प्रश्नों के जवाब देने हैं। यहां से लेकर यहां तक आपका पैसेज है और इस पर आधारित टोटल कितने प्रश्न हैं? टोटल 6 प्रश्न दिए गए हैं। ठीक है, इन 6 प्रश्नों के आपको जवाब देने हैं और प्रत्येक प्रश्न एक अंक का है। ठीक है, ये एक बार आप अच्छे से देख लें या स्क्रीनशॉट ले लें और उसके बाद सॉल्व करने की कोशिश करें। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 14 दिया गया है, answer any one of the following questions in about 80 words. दोनों में से किसी एक प्रश्न का जवाब आपको 80 शब्दों में देना है। पहला प्रश्न है, why does the writer go to Basra, how long does he wait there and why. कि जो लेखक है वो बसरा स्थान क्यों गया था, how long does he wait, उसने वहां पर कितने समय के लिए इंतजार किया और क्यों किया। अथवा में दिया हुआ है write the character sketch of Wanda. Wanda का आपको जो चरित्र है वो बताना है कि उसका चरित्र कैसा था। प्रश्न संख्या 15, answer any one of the following questions into about 20 words. 20 शब्दों के अंदर आपको जवाब देना है। पहला प्रश्न है, write the character which you like most in the play. ये इस चैप्टर में का क्वेश्चन है। और अगला है, can you imagine what can happen with Lomov in other way in the play after quarrel with Natalya. ये दोनों क्वेश्चन एक ही चैप्टर के हैं, दोनों में से कोई आपको एक प्रश्न करना है। प्रश्न संख्या 16, इसमें आपको एक स्टांजा दिया गया है और with reference to the context, यानी इसकी सप्रसंग व्याख्या करनी है। दोनों में से किसी एक की क्या करनी है, सप्रसंग व्याख्या करनी है। ठीक है, और इस पर आधार लिखा हुआ है write rhythm scheme and words और according to the poem what the word will end in. और यहां पर लिखा हुआ है read the following extract and answer the questions that follow. इसको पढ़ना है और इस पर आधारित प्रश्नों के जवाब देने हैं। ठीक है, दोनों में से कोई एक करना है। फिर प्रश्न संख्या 17 है, answer any two of the following questions in about 20 words. इन तीनों में से किसी दो प्रश्नों के जवाब आपको देने हैं और लगभग कितने शब्दों में देना है, 20 शब्दों में। पहला प्रश्न है what are the trees in the poem. दूसरा है write the identity of crocodiles और तीसरा है व्हाट डज क्रो सिंबलाइज। इन तीनों में से कोई दो प्रश्न करने हैं और आंसर आपको देना है लगभग 20 शब्दों में। क्वेश्चन नंबर 18, 18 दिया हुआ है चूज द करेक्ट आंसर। यहाँ पर कुछ एमसीक्यू दिए गए हैं। पहला है खाली जगह is the writer of a question of trust. A question of trust जो चैप्टर है उसका राइटर कौन है, लेखक कौन है, वो बताना है।
दूसरा है what is the name of dog in the lesson और ट्रिम्थ ऑफ सर्जरी, इस चैप्टर के अंदर जो कुत्ता आया है उसका नाम क्या है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 19, answer any one of the following questions about 60 word. इन दोनों में से किसी एक प्रश्न का जवाब देना है 60 शब्दों में। पहला प्रश्न है Griffin was rather a lawless person, explain. दूसरा है what is DNA fingerprinting and what are its uses. इन दोनों में से एक प्रश्न करना है, आंसर देना है 60 वर्ड्स में। Question number 20, answer any two out of this three following questions in about 20 words. इन तीनों में से कोई दो प्रश्नों के जवाब देने हैं आपको 20-20 शब्दों में। पहला है what was the problem of name Louiselle, और दूसरा है who is Ausable different from other secret agent. तीसरा है how does Anil think about the thief. इन तीनों में से दो प्रश्न करने हैं और जवाब आपको 20 शब्दों में देना है। ठीक है, तो ये था आपका इंग्लिश विषय का पेपर जो कि बोर्ड के द्वारा ऑफिशियल आपकी बोर्ड परीक्षा 2023 हेतु जारी किया गया है। यानी आपके आने वाली बोर्ड परीक्षा में पेपर का जो पैटर्न होगा वो इसी आधार पर आधारित होगा। तो आपको आगे की तैयारी है वो इसी पेपर पैटर्न को ध्यान में रखते हुए करनी है कि किस तरह के प्रश्न पूछे जाएंगे, किस तरह की ग्रामर पूछी जाएगी, कौन से सेक्शन में किस तरह के प्रश्न पूछे जाएंगे। ये सब चीजें अगर आपको अच्छे से याद होगी तो आप अपनी तैयारी बहुत अच्छे से कर पाएंगे। उम्मीद करता हूं मेरे द्वारा ये की गई मेहनत आपके लिए उपयोगी साबित होगी। तो ज्यादा से ज्यादा लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। और यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो फिर अपने फ्रेंड सर्कल में एक बार शेयर जरूर कर दे। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।